जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, ये इस वर्ष का आखिरी महीना है और इस अंतिम महीने में कई ग्रहों का गोचर हुआ है और इन ग्रहों के गोचर का जो प्रभाव है वो भी कई तरह से बहुत ही यूनिक देखने को मिला है। अब शुक्र ग्रह जो है इस महीने में दो बार राशि परिवर्तित करेंगे। पहला राशि परिवर्तन पाँच दिसंबर को हो चुका। पाँच दिसंबर को शुक्र जो है बुध के साथ गुरु की राशि धनु राशि में प्रवेश कर चुके हैं। दूसरा जो गोचर होगा वो भी इसी महीने के अंतिम दिनों में होगा। और दो ये जो दोनों गोचर हैं, ये दोनों गोचर शुक्र के कुंभ राशि के जातकों के लिए बेहद बेहद शुभ रहने वाले हैं। या आप ये कह सकते हैं कि शुक्र जो हैं इस पूरे महीने में कुंभ राशि के जातकों के लिए भाग्य के द्वार खोलने वाले हैं। इतना शुभ रिजल्ट ग्यारहवें भाव में बैठकर शुक्र कुंभ राशि को देंगे। क्या क्या रिजल्ट देंगे और किस तरह से ये इस वर्ष के अंत को और नए वर्ष की शुरुआत को आपके लिए बेहतर बनाने वाला है, किस तरह से नए वर्ष की शुरुआत होते ही आपके लिए आपकी किस्मत का साथ मिलना शुरू हो जाएगा, ये सब कुछ हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां प्राप्त होती हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे इंस्टाग्राम का अकाउंट का लिंक मिल जाएगा, वहां से उसे फॉलो कर सकते हैं और दूसरे चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां आपको अपने राशि का डेली rashifal भी प्राप्त होता है। तो देखिए, इस महीने की हम बात करें जैसे कि, तो शुक्र ने अभी पाँच दिसंबर को राशि परिवर्तन किया और गुरु की राशि में प्रवेश कर गए पाँच दिसंबर को। दूसरा गोचर जो है वो मकर राशि में होगा, जहां शनि मौजूद है, तो शनि के साथ शुक्र की युति हो जाएगी। मकर राशि में जब भी शुक्र का गोचर होता है तो ये गोचर आपके पेशेवर जीवन यानी आपके जो कार्य क्षेत्र है उसके लिए बहुत प्रभावित होता है, आध्यात्मिक तौर पर भी, और आय में वृद्धि के लिए बहुत अनुकूल रहता है। अब ये उनतीस दिसंबर को होगा दूसरा गोचर, यानी कि नए वर्ष की शुरुआत से सही दो दिन पहले, और ये जो गोचर होगा ये बहुत उत्तम होगा, जो नए वर्ष की शुरुआत को उत्तम बनाएगा। अब अगर गोचर की हम बात करें तो इसमें नक्षत्र परिवर्तन भी है। पहला गोचर जो है शुक्र का मूल नक्षत्र में है और दूसरा जो है वो पूर्व साढ़ा नक्षत्र में है। तो इस तरह से राशि तो बदलेंगे ही, साथ में नक्षत्र भी बदलेंगे। और इसी दौरान 26 दिसंबर को शुक्र उत्तर साढ़ा नक्षत्र में भी प्रवेश करेंगे। तो बहुत से ये ऐसे परिवर्तन हैं जो बहुत भाग्यशाली कुंभ राशि के जातकों के लिए रहेंगे। तो चलिए अब जानते हैं कि किस तरह से भाग्यशाली रहेंगे, कौन से उपाय आपके लिए उत्तम होंगे। चलिए विस्तार से बात करते हैं। तो देखिए, ये हम यहाँ इस चीज को कह सकते हैं कि शुक्र जो है वो दोहरा गोचर जो है शुक्र का, वो आपको लाभ ही लाभ देने वाला है। ये जो समय होगा आपके बचत के लिए श्रेष्ठ होगा। पांच दिसंबर से ही जैसे शुक्र ने राशि परिवर्तन किया तो आप एक तो बचत की तरफ ध्यान देंगे और धन बचाने में भी सक्षम होंगे, जिससे आपका जो फ्यूचर है, आपका जो भविष्य है वो सुरक्षित रहेगा, यानी उसको सुरक्षित करने की तरफ आपका पहला ध्यान होगा।
आय में बढ़ोतरी होगी, वित्तीय तौर पर स्थिरता भी प्राप्त होती रहेगी, बनी रहेगी। आपके घर में कोई मांगलिक कार्य होने की भी पूर्ण संभावना बनी हुई है, जिससे घर परिवार और सदस्यों के बीच में हँसी खुशी शांति का माहौल भी बना रहेगा। यानी उत्तम रिजल्ट यहाँ आपको देखने को मिलेंगे। शुक्र आपके ग्यारहवें भाव में आए हैं और शुक्र एक चीज और है कि शुक्र आपके लिए योग कारक ग्रह भी हैं, क्योंकि आपके चौथे और नवम भाव के स्वामी हैं। ग्यारहवें भाव में आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने का कार्य करेंगे शुक्रदेव। शुक्रदेव क्या है? शुक्रदेव है लग्जरियस चीजों के स्वामी, भौतिक संसाधनों के स्वामी। आप इस दौरान एक लग्जरी लाइफ का आनंद उठाते नजर आएंगे। यानी वर्ष का अंत और नए वर्ष की शुरुआत बहुत लग्जरियस होगी। समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी और दोस्तों के साथ अच्छा वक्त भी बीतेगा धनु राशि में शुक्र की स्थिति से। अगर आप प्रेम संबंध में हैं तो प्रिय के साथ आपके संबंध भी मजबूत होंगे, आपका अच्छा समय व्यतीत होगा। और इस दौरान जो वैवाहिक जीवन व्यतीत कर रहे हैं उन, उन इस दौरान उन, आपके बच्चे कुछ ऐसी उपलब्धि हासिल कर सकते हैं जो आपके लिए काफी बड़ी खुशी की बात होगी। जो छात्र डिजाइनिंग या किसी रचनात्मक क्षेत्र में अध्ययन कर रहे हैं उनके लिए शुक्र का धनु राशि में गोचर फलदायी सिद्ध होगा। उनके कौशल प्रदर्शन में सुधार देखने को मिलेगा और साथ ही उन्हें अपने कामकाज में भी सफलता प्राप्त होगी। यहाँ बहुत ही उत्तम शुक्र का ये गोचर रहने वाला है। अब 26 को नक्षत्र परिवर्तन होगा शुक्र का और ये नक्षत्र परिवर्तन भी उत्तम रहेगा। और ये बारहवें भाव में भी आपके शुक्र का गोचर होगा, लेकिन योग कारक ग्रह जब बारहवें भाव में गोचर करेगा तो आपके पारिवारिक जीवन के लिए बहुत बेहतर साबित होगा। नई वर्ष के शुरुआत से ठीक पहले 29 दिसंबर को शुक्र शनि के साथ आ जाएंगे। इस दौरान आप अपनी मौजूदा नौकरी से थोड़े से असंतुष्ट रह सकते हैं, नौकरी बदलने की योजना जरूर बना सकते हैं, लेकिन फिर भी आपके लिए धन लाभ के पूरे पूरे संकेत आपके पास रहेंगे। खुद का अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, आपका खुद का व्यवसाय है या आपकी खुद की दुकानदारी है, तो मन मुताबिक लाभ कमा सकते हैं आप। आपकी इनकम में बढ़ोतरी का योग रहेगा। शुक्र का मकर राशि में गोचर आपके व्यक्तिगत तौर पर बहुत अच्छे संबंध बनाकर रखेगा। अपने जीवन साथी से आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी होगी, आपके संबंध बहुत अच्छे होंगे और आपका पारिवारिक माहौल भी सौहार्दपूर्ण रहेगा। बहुत उत्तम स्थितियां आप इस दौरान अपने जीवन में देखने को, आपको अपने जीवन में देखने को मिलेंगी, क्योंकि शुक्र जहां एक तरफ नवम भाव के स्वामी, भाग्य भाव के स्वामी हैं, भाग्य का साथ दिलाने का कार्य करेंगे और भाग्य से आपको विदेश से लाभ के योग भी बनाएंगे, क्योंकि बारहवां भाव विदेश का भाव है। यात्राओं का योग बनाएंगे। नए वर्ष की शुरुआत के महीने में ही आप यात्रा कर सकते हैं। ये यात्रा कोई धार्मिक तौर पर भी हो सकती है और ये यात्रा आपके दोस्तों के साथ भी हो सकती है, लेकिन यात्रा जरूर होने वाली है।
साथ में चौथे भाव के स्वामी है जो परिवार से जुड़ा हुआ है, तो पारिवारिक स्थितियां अच्छी रहेंगी और पारिवारिक जीवन आपका बहुत ही मधुर रहेगा। आप अपने हर एक रिश्ते को महत्व देंगे, अपने हर एक रिश्ते को आप अच्छा बनाकर रखेंगे। और ये जो पूरा महीना है, इस पूरे महीने में इस राशि के जो प्रेम संबंध से जुड़े जातक हैं, प्रेम विवाह करना चाहते हैं, उनके लिए अच्छे योग बन रहे हैं। आप अपने घर में अपने विवाह के बारे में प्रस्ताव रख सकते हैं। हो सकता है आपकी ये इच्छा इसी वर्ष के अंत तक पूरी हो जाए और आप अपने संबंधों को मजबूत बनाते हुए चलें। खासतौर से शुक्रवार के दिन अगर आप इस कार्य को करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। शुक्रवार का दिन आपके लिए माँ लक्ष्मी की कृपा से आपकी सभी चीज़ों को पूरा करने वाला होगा। आपके बच्चों के लिए भी ये समय काफ़ी उपयुक्त बना हुआ है। गुरु की राशि में जब तक शुक्र है तो गुरु क्या है? गुरु अध्यात्म को दिखाते हैं, गुरु ज्ञानी है, गुरु गुरु बृहस्पति की कृपा से जिनकी शादी में रुकावटें आ रही थी, जिनकी शादी विवाह की बातें बड़ी मुश्किलों से हो पा रही थी, उनके लिए विवाह के योग भी बनेंगे, विवाह की बातें भी उनके लिए चलेंगी। और स्टूडेंट्स के लिए तो वाकई में ये समय बहुत ही उत्तम रहेगा। कला के क्षेत्र से जुड़े, मीडिया के क्षेत्र से जुड़े, डिजाइनिंग के क्षेत्र से जुड़े, ऐसे फील्ड में जो भी पढ़ाई पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए बहुत उत्तम समय रहेगा। कहीं प्लेसमेंट अच्छा मिल सकता है, आपकी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं, आपका कौशल अच्छा रहेगा, आपका प्रदर्शन अच्छा रहेगा और उसी के बल पर आपको सफलता भी प्राप्त होगी। अब मैं उपाय की बात करूं, क्या उपाय कर सकते हैं, तो देखिए शुक्रवार के दिन वैभव लक्ष्मी की पूजा करें और उनको लाल पुष्प जरूर अर्पित करें। अगर आप व्रत रखते हैं तब तो आप जरूर ही करें। और दूसरा, शनिवार के दिन वृद्धजनों, बूढ़े लोगों को उबले हुए चावल का आप, आप दान कर सकते हैं या उबले हुए चावल या चावल बनाकर उन्हें आप खिला सकते हैं। बहुत अच्छा उपाय है, ज़रूर करके देखें। नए वर्ष की शुरुआत उत्तम तरीके से हो जाएगी। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।